नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, मुझे एक गाने की पंक्ति याद आ रही है कि अब सौंप दिया इस जीवन का भार तुम्हारे हाथों में। बड़ी खुशी हुई इस बात को लेकर के कि पहली बार मैंने राजस्थान भर के अभ्यर्थियों को बाड़मेर के लिए आमंत्रित किया। मैंने कहा आपने ऑनलाइन तो मेरे से खूब पढ़ा है, अब आइएगा आपको ऑफलाइन पढ़ाऊंगा। ऑफलाइन पढ़ने का आनंद ही कुछ अलग है। ऑफलाइन में टेस्ट, ऑफलाइन के अंदर जो सिस्टम होता है वो ऑनलाइन से थोड़ा सा अलग होता है। ऑनलाइन में केवल पढ़ाई, ऑफलाइन में पढ़ाई के साथ साथ प्रैक्टिस भी होती है और हमारी नज़रों के आप सामने भी रहते हो। पूरे राजस्थान भर से अलग अलग कोने से रहने वाले विद्यार्थियों ने विश्वास जताया है। इसके लिए मैं आपको और आपके अभिभावकों को तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूं। और प्यारे विद्यार्थियों, ये विश्वास मैं टूटने नहीं दूंगा। आज भारत बंद के कारण सेमिनार आयोजित नहीं हुआ है। कल बाड़मेर के अंदर reet का बड़ा मेला लगने वाला है और इस मेले में शामिल होने के लिए राजस्थान के अलग अलग जिलों से विद्यार्थी बाड़मेर आ चुके हैं। अपने अपने हॉस्टल जहां जहां पर उनको एडमिशन लेना था वो एडमिशन ले चुके हैं। बाड़मेर के जो विद्यार्थी हैं वे भी बाड़मेर के आसपास में गांव में जो रह रहे हैं वो भी शहर की तरफ पलायन कर चुके हैं। आज मैं और मेरी पूरी टीम सबने तैयारियां पूर्ण कर दी थी। यही सेमिनार कल बाईस तारीख को शाम चार बजे बाड़मेर में सिंदरी चौराया ब्रांच पर आयोजित किया जा रहा है। एक बार मैं आप सभी को वहां पर सादर आमंत्रित करता हूं कि आइए, एक बार जांचिए, परखिए और अपने स्वर्णिम भविष्य के लिए आप एक सोच समझ कर निर्णय लीजिए। सेमिनार के अंदर आपके बहुत सारे डाउट हैं, खूब आपकी इंक्वायरी है, सर कैसे चलेगा बैच, हमारे छुट्टी होगी तो हमें फिर कोर्स कैसे मिलेगा, यदि हमारा एग्ज़ाम है तो हमें किस तरह से आप लोग कोर्स उपलब्ध करवाओगे, टेस्ट का प्रोसेस कैसा रहेगा, बहुत सारी बातें हैं। उन सब के बारे में डाउट आपका कल सेमिनार में रूबरू आपसे मिल करके क्लियर करूंगा। सेमिनार में आपसे मिलूंगा। आप सभी का welcome करता हूं। Thank you.